नमस्कार दोस्तों, tiwary classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम ignou के mhd programme के सब्जेक्ट mhd 4 का विगत तीन वर्षों के अर्थात छः सत्रांत परीक्षाओं के प्रश्न पत्र को देखेंगे और इन प्रश्न पत्रों के माध्यम से एग्ज़ाम का पैटर्न समझने का प्रयास करेंगे और साथ ही कौन-कौन सा प्रश्न इम्पॉर्टेंट है, कौन-कौन सा प्रश्न बार-बार रिपीट होता है, इसको समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए पहले देख लेते हैं हम लोग दिसंबर 2021 का प्रश्न पत्र। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि इस प्रश्न पत्र के लिए तीन घंटे निर्धारित है और जो अधिकतम अंक है वो सौ अंक है। ठीक है, इसमें जो पहला प्रश्न है वो अनिवार्य है और शेष जितने भी प्रश्न है उसमें से किन्हीं चार प्रश्नों का उत्तर देना है। तो पहला प्रश्न जो कि अनिवार्य है उसमें तीन व्याख्याएं लिखनी है। ठीक है, इसमें सामान्यतः पांच व्याख्याएं दी जाती है और उन पांच व्याख्याओं में से आपको कोई भी तीन व्याख्याएं लिखनी है। ठीक है, तो ये हो गया पहला व्याख्या, वैसे ही दूसरा, ये तीसरा व्याख्या है ना, नहीं चौथा, और ये पांचवा व्याख्या। ठीक है, तो पांच व्याख्याएं दी गई है। उसके बाद दो नंबर से प्रश्न दिया गया है, है ना। वो जो व्याख्याएं था वो बारह बारह अंक का था, तो तीन व्याख्याएं करना था तो बारह या छत्तीस अंक उधर हो गया, और इधर जो चार प्रश्न है ये सबको सोलह सोलह मार्क्स का है, तो सोलह चारे चौंसठ इधर है। ठीक है, तो ये दो नंबर से स्टार्ट करके इधर सामान्यतः नौ तक दिया जाता है। ठीक है, तो नौ तक ही दिया गया है। इसमें से जो नौवां प्रश्न है, अगर आप इसको अटेम्प्ट करते हैं तो आप ये प्रयास करें कि आपको दोनों टिप्पणी जैसे आ जाएगा कि इसमें क्या है, दो टिप्पणियाँ लिखनी है। ठीक है, इस तरह से। साथ ही अब अगर जून 2021 के प्रश्न पत्र को देखें तो इसमें भी आप देख पाएंगे कि सेम पैटर्न को ही फॉलो किया गया है, है ना। इसमें भी तीन घंटा समय निर्धारित है, अधिकतम अंक सौ है, है ना। और प्रश्न पत्र का भी सेम पैटर्न है। पहला प्रश्न अनिवार्य है जिसमें से तीन व्याख्याएं लिखनी है और शेष जो प्रश्न है उसमें से चार का उत्तर देना है। ठीक है, दो नंबर से सामान्यतः नौ नंबर तक इसमें दिया रहता है। नौवां प्रश्न में टिप्पणियां हैं, अगर इसको आप लिखते हैं तो इसमें कोई भी दो टिप्पणियां लिखनी होती है। साथ ही एक इम्पॉर्टेंट सूचना, अगर आप mhd programme के स्टूडेंट हैं तो आपको ये हमारा ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि इस चैनल में ignou से रिलेटेड और mhd से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस पोस्ट रेगुलर बेसिस पे होती रहती है, है ना। mhd programme के तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स का वीडियो लेक्चर भी इस चैनल में अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा, आप चाहे तो वहाँ से चेक भी कर सकते हैं। ठीक है, तो अब अगर हम लोग दिसंबर 2020 का प्रश्न पत्र को देख लेंगे तो इसमें भी आप देखेंगे कि वही सेम पैटर्न को ही फॉलो किया गया है। तीन घंटा समय निर्धारित है, सौ अंक का प्रश्न है, पहला प्रश्न अनिवार्य है, शेष में से किन्हीं चार प्रश्नों का उत्तर देना है। इन प्रश्न पत्रों के माध्यम से आप इस बात का ध्यान रखें कि कुछ प्रश्न जो रिपीट हो रहे हैं वो कौन-कौन सा प्रश्न है जो बार-बार रिपीट हो रहा है, है ना, उसको मार्क कर लें और अपने परीक्षा के दृष्टि से उस हिसाब से एक इम्पोर्टेंट प्रश्न का एक लिस्ट बना लें। ये भी आप देखेंगे कि सामान्यतः जो जून सत्रांत परीक्षा है उसका प्रश्न जून में ही रिपीट होता है और जो दिसंबर सत्रांत परीक्षा है उसका प्रश्न पत्र दिसंबर में ही अधिकतर रिपीट होता है। तो इस बात को भी आप ध्यान में रखते हुए अपने लिए इम्पोर्टेंट प्रश्न का लिस्ट बना सकते हैं। वैसे ही जून 2020 का प्रश्न पत्र का बात करेंगे तो उसमें भी आप देखेंगे क्या है, वही सेम ही पैटर्न है। पहले में व्याख्याएं लिखनी है और उसके बाद जो है उसमें से चार प्रश्नों का उत्तर देना है। ठीक है, तो इसमें सामान्यतः यही है कि पैटर्न चेंज होता नहीं है, है ना, तो आप इसके अकॉर्डिंग तैयारी कर सकते हैं। व्याख्याओं के लिए थोड़ा सा आपको अधिक समय देना पड़ेगा, है ना, कहीं कि व्याख्याओं के लिए आपको स्टडी करना पड़ेगा, तभी आप समझ पाएंगे कि ये कौन से अध्याय से ये व्याख्या दी गई है। ठीक है, तो व्याख्या में थोड़ा सा टाइम आपको देना पड़ेगा। ऐसे इंटरेस्टिंग है mhd 4, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप देखेंगे तो आपको मज़ा भी आएगा, पढ़ने में अच्छा भी लगता है। ठीक है, वैसे ही दिसंबर 2019 का प्रश्न पत्र का बात करेंगे तो इसमें भी आप वही सेम पैटर्न को ही देख पा रहे हैं। पहले के लिए तीन व्याख्याएं लिखनी है और आगे का जो है उसमें से चार प्रश्नों का उत्तर आपको देना है। ठीक है, तो इस तरह से आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर सकते हैं, साथ ही अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।